तो ज़ाहिर सी बात है, यहाँ पर sachin pilot को लेकर इस वक्त ये दावे किए जा रहे हैं कि गांधी परिवार कहीं ना कहीं sachin pilot के समर्थन में फैसला ले रहा है।
नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Next9news पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। राजस्थान में जो सियासी संकट देखने को मिला, इस बीच ashok gehlot अपने कामकाज पर वापस फिर से लौट चले हैं। लेकिन लगातार जो अपडेट सामने आ रही है ashok gehlot को लेकर कि क्या वो मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देंगे, जो सवालात लगातार बने हुए थे जनता के बीच। क्यों? क्योंकि सोनिया गांधी के फैसले का इंतजार था। के सी वेणुगोपाल तो ये कह के निकल गए थे कि अगले 48 घंटे यानी कि दो दिन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं राजस्थान की राजनीति के लिए, और उससे साफ हो जाएगा कि राजस्थान का अगला मुख्यमंत्री कौन। यानी कि जो पायलट को लेकर विवाद शुरू हुआ था, पायलट के पद को लेकर, बड़े पद को लेकर जो विवाद शुरू हुआ था, वो विवाद आने वाले वक्त में थमता नजर आएगा या नहीं? क्या पायलट को कोई बड़ा पद गुजरात चुनाव से पहले दिया जाएगा या नहीं? ये कई सारे सवाल अब बने हैं यहाँ पर जनता के बीच। लेकिन तमाम जो अपडेट सामने आई वो आप तक एक एक करके पहुंचाई जा रही है। इस बीच आज सोनिया गांधी के फैसले को लेकर जो बड़ी अपडेट सामने आई है वो भी आपको बताते चले कि यहाँ पर सोनिया गांधी जो भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के साथ कर्नाटक में नजर आई थी, वहां पर कह सकते तमाम जो खबरें थी, जिस राज्य में भारत जोड़ो यात्रा पहुंची वहां पर उन्होंने राहुल गांधी का साथ देकर भारत जोड़ो यात्रा में पूरी तरीके से अपना दमखम दिखाया। ये वही सोनिया गांधी है, जब बात आई थी नेशनल हेराल्ड केस में ईडी की जांच की, तो कोविड के यहां पर कहीं ना कहीं शिकार बताया गया था, जिसकी वजह से जांच में दो ढाई घंटे से ज्यादा नहीं बैठी थी। लेकिन उस दिन भारत जोड़ो यात्रा में पद यात्रा करती नजर आई। लेकिन अब इंटरेस्टिंग ये देखना हो रहा है कि राजस्थान की राजनीति में जो विधायकों ने जो छिहत्तर संख्या बताई गई थी, बानवे संख्या बताई गई, लेकिन संख्या थी गहलोत के समर्थकों की संख्या थी और इस्तीफा दिया गया था, ऐसा तमाम सबूतों के आधार पर भारतीय जनता पार्टी आरोप लगा रही है। और यह भी आरोप लगाया गया कि cp joshi क्या किसी पार्टी के लिए काम कर रहे हैं या अपने खुद के पद का गलत फायदा उठा रहे हैं। इस पर तमाम आपको जानकारी देते हैं आर्टिकल के जरिए कि अभी तक क्या कुछ जानकारी यहां पर निकलकर सामने आई। आ, सोनिया तय करेंगी राजस्थान का मुख्यमंत्री कौन, ये आज की कह सकते हैं यहां पर तमाम आ, कल ये अपडेट सामने आई थी, इसी पर आगे जानकारी रखते हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनाव से पहले पर्यवेक्षक राजस्थान के दौरे पर आ सकते हैं, ऐसी संभावनाएं जताई जा रही है कि यहां पर पर्यवेक्षक जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव से पहले आ सकते हैं। मुख्यमंत्री ashok gehlot और पूर्व उप मुख्यमंत्री sachin pilot की कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात के बाद राष्ट्रीय महासचिव के सी वेणुगोपाल और सोनिया गांधी भारत जोड़ो यात्रा में शामिल राहुल गांधी से मुलाकात के लिए कर्नाटक चले गए थे। राजस्थान में मुख्यमंत्री पद को लेकर चल रहे सियासी घमासान के कुछ दिन की शांति के बाद फिर तेज होने की संभावना बन रही है। ऐसे में राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनाव से पहले पर्यवेक्षक यहां पर आएंगे और यहां पर कहीं ना कहीं मुलाकात का दौर भी जारी रहेगा। जवाब नहीं मिला तो हो सकती है तीनों पर कार्रवाई। ये तीन वो नेता हैं जिन्होंने अचानक से बैठक बुलाई थी और बैठक उनको कई नेताओं को ये नहीं पता था कि बैठक में क्या कुछ होने वाला है, और उन जिसमें यहां पर कह सकते हैं तमाम बड़े नेता थे गहलोत खेमे की तरफ से। शांति धारीवाल का नाम बताया गया था, सत्ताईस सितंबर को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था। सात सितंबर कल तारीख निकल चुकी है, यहां पर सात अक्टूबर तारीख निकल चुकी है।
संसदीय कार्य मंत्री शांति धारीवाल, आरटीडीसी के अध्यक्ष धर्मेंद्र राठौड़ व महेश जोशी का नाम था। ये नोटिस सोशल मीडिया के जरिए तत्काल सार्वजनिक भी हो गए थे। अनुशासन समिति नोटिस जारी होने के अगले दिन से 10 दिन की गणना की गई। इसके तहत तीनों नेताओं का जवाब शुक्रवार तक नहीं मिला तो पार्टी एक तरफा कार्रवाई कर सकती थी। यहां पर यह जानकारी सामने आई। मुख्यमंत्री आवास में विधायक दल की बैठक बुलाई गई थी 25 सितंबर को और उसके बाद ये सारा सियासी घटनाक्रम शुरू हुआ। सोनिया गांधी से नई दिल्ली में अलग अलग मुलाकात करी गहलोत और पायलट ने उनतीस सितंबर को सोनिया गांधी से नई दिल्ली में अलग अलग मुलाकात करी। दोनों की एक साथ मुलाकात नहीं हुई, ये गौर करने वाली बात है। माना जा रहा है कि सोनिया, राहुल और केसी वेणुगोपाल की राजस्थान के सियासी घटनाक्रम को लेकर भी चर्चा हो गई है। ऐसे में जल्द राजस्थान के सियासी घमासान को शांत करने को लेकर आलाकमान कोई बड़ा निर्णय ले सकता है। लेकिन यहां पर अडानी पहुंचे राजस्थान में और जिस तरीके से बड़े प्रोजेक्ट्स को लेकर तमाम बातें की गई वो दिलचस्प रही। हमारे साथ यहाँ पर न्यूज रूम में हम मौजूद हैं और इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। कई सारे यहाँ पर सहयोगी जिनसे सवाल करना चाहेंगे कि जिस तरीके से इस समय हालात राजस्थान में बने हुए हैं, भले ही पायलट खेमा चुप है, गहलोत खेमा चुप है, लेकिन आपको क्या लगता है ये चुप्पी कब तक देखने को मिलेगी? क्या ये चुप्पी या यूं कह सकते हैं ये जो शांत समंदर नजर आ रहा है इसमें कोई बड़ा तूफान आने वाला है?
देखिए, जाहिर सी बात है दीपक, जैसा कि आपने अपनी राय रखी है कि यहाँ पर क्या वाकई में अब यहाँ पर कोई हंगामा मचते हुए देखा जा सकता है, क्या तूफान आने से पहले की ये शांति है? तो जाहिर सी बात है यहाँ पर sachin pilot को लेकर इस वक्त ये दावे किए जा रहे हैं कि गांधी परिवार कहीं ना कहीं sachin pilot के समर्थन में फैसला ले रहा है। सोनिया गांधी इस वजह से देरी कर रही है क्योंकि कांग्रेस के जो नेता हैं उनका ये कहना रहा है कि वह विचार विमर्श कर रही हैं और वेट एंड वॉच की स्थिति में इस वक्त कांग्रेस पार्टी है sachin pilot को लेकर, इसी वजह से यहाँ पर गहन विचार विमर्श किया जा रहा है sachin pilot के लिए, तो इसी वजह से यहाँ पर देरी होती हुई जा रही है। लेकिन फिलहाल देखा जाए यहाँ पर ashok gehlot का जो गुट है वह भी हार नहीं मान रहा है, क्योंकि वह साफ तौर पर कहते हुए नजर आए कि मुख्यमंत्री पद के लिए अगर sachin pilot को आगे किया जाता है तो वह पूरी तरीके से स्वीकार नहीं कर पाएंगे। तो फिलहाल ये देखना दिलचस्प होगा क्या sachin pilot इस यहाँ पर
देखिए, इस पूरे मामले पर sachin pilot और गहलोत की भूमिका अहम थी, लेकिन तीसरा बड़ा किरदार था cp joshi. cp joshi ने इस्तीफे कबूल किए। उस रात को cp joshi के हाथ में आ, कुछ पत्र देखे गए जो इस्तीफे बताए गए थे। कई विधायकों ने कहा गया कि हमें अंधेरे में रखा गया था, हमें नहीं पता था कि यहाँ पर इस्तीफे दे रहे हैं हम, अगले दिन पता चला तो हम इस्तीफे वापस लेने के लिए जाएंगे। लेकिन cp joshi को अगर मुख्य विधायकों ने इस्तीफा सौंपा तो तुरंत कार्रवाई क्यों नहीं हुई?
देखिए, जिस तरीके से cp joshi को जब इस्तीफा सौंप दिया गया और उन्होंने कबूल भी कर लिया, ये बहुत ही बड़ी बात है। तो एक तरीके से देखा जा सकता है कहीं ना कहीं साजिश भी रची जा सकती है। क्या cp joshi, यहाँ पर एक सवाल ये भी खड़ा होता है, क्या cp joshi को लेकर जिस तरीके से दावे किए जा रहे हैं कि मुख्यमंत्री उन्हें बनाया जा सकता है और दूसरी ही तरफ वह मना कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं क्या आपको अब ये लगता है कि cp joshi के सम-, cp joshi क्या sachin pilot के समर्थन में आ सकते हैं? क्योंकि एक तरीके से यहाँ पर सभी का इस्तीफा कबूल कर लेना ये बहुत ही बड़ी बात है और बानवे एम एल ए वाकई में बहुत ही बड़ी संख्या है, 102 विधायकों में से बानवे दे देंगे यहाँ पर इस्तीफा, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर कौन बचा। तो यहाँ पर sachin pilot के समर्थन में कहीं ना कहीं एक झुकाव पूरी कांग्रेस पार्टी का अब देखने को मिल सकता है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से इस्तीफे को लेकर खबर सामने आई, ये थमती भी नजर आई, लेकिन पायलट खेमा अभी भी चुप नजर आ रहा है। यहाँ पर हम जानना चाहेंगे अपने तमाम सहयोगियों से, अबरार से चाहेंगे यहाँ पर कि वो तमाम जानकारी दे इस पूरे घटनाक्रम पर जो लगातार वो नज़रें बनाए हुए हैं। अबरार, आपको क्या लगता है कि किस तरीके से इस समय राजस्थान का जो सियासी घटनाक्रम देखने को मिला, उस पर आप ताज़ा हालात किस तरीके से देते हैं कि सियासी घटनाक्रम जो था cp joshi की देखरेख में हुआ, इस्तीफा जो था cp joshi की देखरेख में दिया गया, लेकिन सोनिया गांधी का फैसला आखिरी बताया जा रहा है, बल्कि आखिरी फैसला cp joshi का होना चाहिए कि सरकार बचेगी या गिरेगी। लेकिन दिव्या मदेरणा का ये कहना है कि सरकार नहीं गिरेगी, जो झूठी अफवाह फैलाई जा रही है वो झूठी अफवाह ना फैलाएं। गहलोत ने भी अपना कामकाज चालू कर दिया, तो इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, भले ही ashok gehlot ने सरकार में फिर से कार्यभार संभाल लिया, हालांकि तमाम चीज़ें जो राजस्थान की सियासत में देखने को मिली थी उसके पीछे कहीं ना कहीं ashok gehlot का चेहरा ही था। हालांकि जब हाई कमान के द्वारा मल्लिकार्जुन खड़गे को वहाँ भेजा जाता, उनसे जब बात होती है ashok gehlot से तमाम, तो उनके द्वारा सीधे तौर पर यह बात कह दी जाती है कि इस तमाम फैसलों के पीछे ashok gehlot को कोई जानकारी नहीं है और विधायकों ने अपने मन से ये तमाम जो है फैसले और कदम उठाए। तो कहीं ना कहीं हाई कमान को एक तरीके से चुनौती दी गई थी ashok gehlot के द्वारा और अब ये खेल जो है और ज़्यादा मज़ीद पेचीदा होता चला जाएगा। हालांकि विधानसभा चुनाव भी नज़दीक है, तो ऐसे में विधानसभा चुनाव में इन नेताओं के जो तालमेल की बात है वो पार्टी को कितना ज़्यादा कारगर साबित कर सकती है, ये बड़ी चीज़ होगी देखने वाली आने वाले समय में। क्योंकि विधानसभा चुनाव में अगर तालमेल ashok gehlot और sachin pilot के बीच नहीं देखने को मिलती है तो जाहिर सी बात है कि सत्ता से कांग्रेस की वापसी जो है वो तय मानी जाएगी। क्योंकि राजस्थान की सियासत पर अगर आप नज़र डालें तो वहाँ पर तीस पैंतीस वर्षों से कोई भी सरकार रिपीट नहीं हुई है। खासतौर से ashok gehlot को जब भी सत्ता में आने का मौका मिला है तो वो सरकार को दोहरा नहीं पाए हैं। तो ये तमाम चीज़ें sachin pilot ने कही है, लेकिन sachin pilot ने जो खामोशी अख्तियार कर रखी थी उस खामोशी के पीछे कई बड़े तूफान भी हो सकते हैं और या ये सारी चीज़ें आपको विधानसभा चुनाव के समय भी देखने को मिल सकती है, जब चुनाव प्रचार में किस तरीके की बात सामने।
जी, तो चुनाव प्रचार में यहाँ पर मुख्यमंत्री चेहरा कौन होगा, ये बहुत बड़ा सवाल है राजस्थान की राजनीति में। लेकिन आपको बता दें कि अबरार ने कुछ जानकारी ऐसी दी जो सचमुच बहुत जरूरी है, जैसे कि राजस्थान जब चुनाव आएगा तो उसमें कांग्रेस पार्टी का क्या होगा, कांग्रेस पार्टी किस तरीके से स्टैंड करती नजर आएगी। तीस पैंतीस सालों में सरकार रिपीट नहीं हुई, गहलोत इससे पहले भी दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं और अपनी सरकार रिपीट नहीं करा पाए थे, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि अगर जनता का प्यार बना रहा तो सरकार मैं जरूर रिपीट कराऊंगा। अब क्यों, पहले दो बार जब मुख्यमंत्री बने थे तब कोशिश कहां गई थी ये, लेकिन अब पायलट नजर आ रहे हैं ताकि गहलोत की कुर्सी ना छिन जाए, तो अब पायलट के साथ गहलोत की लड़ाई है, ना कि बाकी विपक्षी पार्टियों के साथ। लेकिन अब जैसे जैसे चुनावी समीकरण सामने आएंगे वैसे वैसे ये चुनाव त्रिकोणीय होते जाएंगे, आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच। बाकी देखते हैं सोनिया से पहले क्या cp joshi का फैसला आता है या सोनिया का फैसला आलाकमान का इस मामले पर आता है, या नए कांग्रेस अध्यक्ष का फैसला राजस्थान की सत्ता पर आता है, या जो चल रहा है राजस्थान में वही चलता रहेगा। ये देखना खासा दिलचस्प रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।